हेलो, नमस्ते, प्रणाम, सत श्री अकाल, जय श्री राम। दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त रमेश और फिर से मैं आपके समक्ष हाजिर हूं नए वीडियो को लेकर, जो कि आपके लिए जानकारियों से भरा है। आज का टॉपिक है, कहीं आप योग करते समय स्वास्थ्य के साथ खिलवाड़ तो नहीं कर रहे हैं। ये सावधान करने का मेरा मकसद है, अगर आप योगा का पूरा लाभ लेना चाहते हैं तो हमें कुछ बातों से सावधान रहना चाहिए, जो कि आपको आगे हम चर्चा करने वाले हैं। तो आप वीडियो के अंत तक बने रहें, यही आपसे आग्रह है। जैसा कि आप जानते हैं, ये है आपका अपना यूट्यूब चैनल जिसका कि नाम है योगा scholars school. इसमें हम लोग आपके लिए रिसर्च बेस्ड, एविडेंस बेस्ड और एक्सपीरियंस बेस्ड तीनों पे आधारित हम लोग आपको जानकारी देने का प्रयास करते हैं। तो आपसे आग्रह है कि इस चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट करें और आपको अगर ये इस चैनल की बातें अच्छी लगती है तो आप दोस्तों तक इसे पहुंचाएं, लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। अब हम लोग अपनी चर्चा प्रारंभ करते हैं। आप कोई भी Yoga session कर रहे हैं या कोई भी फिजिकल फिटनेस का कोई भी सेशन कर रहे हैं तो आपको अपने आप से कुछ सवाल करने चाहिए। क्या आपने कभी विचार किया कि हमारा टाइम वेस्ट तो नहीं हो रहा है योगा करने से या किसी भी फिजिकल फिटनेस का सेशन करने से? जो लाभ हमें योगा से मिलना चाहिए वो मिल रहा है कि नहीं, ये अभी आकलन करें। आखिर क्या कारण हो सकते हैं नहीं लाभ मिलने के, इन सभी बातों का आकलन कीजिए। तो आज आप इस वीडियो में जान पाएंगे कि वह कौन से इंग्रेडिएंट्स हैं जिसके बिना योग अधूरा होता है। तो इन्हीं इंग्रेडिएंट्स के बारे में हम लोग आज चर्चा करने वाले हैं। ये आपके लिए जानकारी से भरा वीडियो है, इसलिए आप इसे ध्यान से सुनें, समझें, देखें। तो ये पांच इंग्रेडिएंट्स हैं हमारे इंटरनल इंग्रेडिएंट्स जो हमें बाह्य रूप से दिखाई नहीं पड़ते, लेकिन इनका होना Yoga session में बहुत ही आवश्यक है। पहला है अवेयरनेस, जागरूकता। दूसरा है एक्शन, आउटर एक्टिविटीज मीन्स क्रियाएं। तीसरी है फीलिंग्स, इनर एक्टिविटीज, भावनाएं, फ्लो, प्रा, प्राणिक फ्लो, प्राण का संचरण। और पांचवा है पॉजिटिव एटीट्यूड। तो आइए पहले से हम लोग प्रारंभ करते हैं चर्चा। पहला है अवेयरनेस, जागरूकता। जागरूकता का सीधा सा अर्थ है कि हम कितना वर्तमान में हैं, हम जो भी कर रहे हैं उससे हम जुड़े हुए हैं कि नहीं। तो जागरूकता का सीधा सा अर्थ है कि वर्तमान में रहना। आप योगा कर रहे हैं लेकिन आपका मन कहीं पे, कहीं और लगा है। योगा करते हुए आप ऑफिस में हैं, योगा करते हुए कहीं स्कूल में हैं, योगा करते हुए आपका खेल में मन लगा है, तो इस तरह से योग आपको पूरा बेनिफिट्स नहीं दे पाएगा। तो आपको वहाँ पे वर्तमान में रहना बहुत ही आवश्यक है। और ये कोई भी Yoga session का ये आधारभूत कुंजी है, ये बेसिक की है। अगर ये आपके पास नहीं होगा तो आपका योग करना व्यर्थ होता है। इसलिए आप अपनी जागरूकता को बनाए रखें। यही आपसे आग्रह है कि आप किसी भी Yoga session में इसे आप अपना के रखें, जागरूकता वर्तमान में रहें। दूसरी है क्रियाएं। क्रियाएं जो हम कर रहे हैं, कुछ भी एक्टिविटीज़ है, या योगा है, रनिंग है, स्विमिंग है, प्लेइंग है, वॉकिंग है, जिम है, तो इन क्रियाओं को आप पहले तो जानें कैसे किया जाता है, उसकी उचित विधि किसी से जानें या किसी के अंडर गाइडेंस में करें, और गलत अभ्यास न की, न कीजिए, नहीं तो आपके लिए हानिकारक हो सकता है, उसके साइड इफ़ेक्ट्स हो जाते हैं। तो क्रियाओं को समझिए, उसकी सही करने का तरीका क्या है, और जब तक आप सटीक क्रिया नहीं करेंगे तो आपको लाभ नहीं देगा। इसलिए किसी के उचित मार्गदर्शन में ही कोई भी क्रियाओं को करने का प्रयास कीजिए। अब आते हैं तीसरी चीज़, भावना। हमारी भावनाएँ कैसी होनी चाहिए। योग, योग की जो एक्टिविटीज़ होती है वो बिल्कुल हमारे अवांछित होती है, मतलब कि हम, हमें अनचाहा करना पड़ता है उसमें, हम, हम उस, उसको करने में खुशी महसूस नहीं कर पाते हैं। उसमें आपको पेन है करने में, आलस्य है बहुत सारा। तो आप जो भी क्रिया करते हैं उसको एक अच्छे भाव से किया कीजिए। आप, आप लोगों ने सुना भी होगा, जिनकी रही भावना जैसी प्रभु मोरित देखी तिन तैसी। आप योग करते समय जिस भाव में आप योग करेंगे आपको वैसा ही लाभ मिलेगा। आप अगर गुस्से में योग करेंगे तो आपका विचार भाव गुस्से वाला होगा। अगर आप प्रसन्न मुद्रा में योग करेंगे तो आपका, आपके जीवन में प्रसन्नता आएगी। इसलिए भावनाओं का महत्व होता है। अब चौथा चीज़ है आपके लिए प्राण का संचरण। आप कोई भी एक्टिविटी योग का करते हैं तो उससे हमारे प्राण प्रभावित होते हैं। पांच प्राण जैसा कि नाम दिया गया है, प्राण, उदान, व्यान, समान, अपान, ये पांच प्राण होते हैं हमारे शरीर में और इनका संचालन होता है यौगिक क्रियाओं से, आसनों से, प्राणायाम से, मुद्रा से, बंध से, षटकर्म से, इन सभी चीज़ों से प्राण का संचरण होता है हमारे शरीर में। तो आप योग करते समय आप अपने आंतरिक अवलोकन करते रहें कि हमारे प्राण का संचरण सही ढंग से हो रहा है पूरे शरीर के पूरे कोशिकाओं तक। इसलिए प्राण का फ्लो आप अपने मानसिक अवलोकन में उसको कराते रहें, क्रियाओं के साथ, भावनाओं के साथ। और चौथा चीज़ है, पांचवा चीज़ है पॉजिटिव एटीट्यूड, सकारात्मक मनोवृत्ति। मतलब कि आप कुछ भी करें तो रो के, खींच के, क्रोध से न करें, बिल्कुल सहज भाव से करें उसे। जितनी सहज भाव से आप करेंगे, नॉर्मलता में करेंगे, उतना ही आपको योग लाभ, लाभदायक होगा, लाभ देने वाला होगा। एटीट्यूड इज एवरीथिंग, मतलब कि आपकी जैसी वृत्ति होगी, मनोवृत्ति होगी, वो वैसे ही आपको लाभ मिलेगा। इसलिए अपनी एटीट्यूड को पॉजिटिव बना के रखिए योग करते समय। यही आपसे आग्रह है, निवेदन है। इन पांच इंग्रेडिएंट्स पे अगर आप वर्क करते हैं तो ये आपके लिए बिल्कुल फ़ायदेमंद है Yoga session करना। और आशा है कि आपको हमारी जानकारी अच्छी लगी होगी। तो आपसे आग्रह है कि इसे अपने तक ही सीमित न रखें, इसे अपने दोस्तों तक पहुंचाएं, अपने रिश्तेदारों तक पहुंचाएं और हमारे चैनल को सपोर्ट कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा उसे फैलाइए। आपको अगर अच्छा लगता है तो बिल्कुल अपने तक सीमित मत रखिए, उसे बांटिए। ज्ञान जितना आप बांटेंगे उतना ही बढ़ेगा, समाज को भी लाभ होगा, आपको भी लाभ होगा। बहुत बहुत धन्यवाद। आशा है आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। Thanks everyone.